तो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट्स हो जाइए तैयार। जी हाँ, आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है चौदह हज़ार नए शिक्षक के पदों पर जो है भर्ती निकल कर आने वाली है। तो जो भी स्टूडेंट जो छत्तीसगढ़ में शिक्षक बनना चाहते हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए सीजी में जो है न्यू upcoming vacancies है चौदह हज़ार शिक्षकों के पदों पर, और चौदह हज़ार शिक्षक का पोस्ट जो है कम नहीं होता। देखिए, एक एक पोस्ट जो है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, और ऐसे में जो है चौदह हज़ार पोस्ट है। तो आपको ये सोचना है कि यार चौदह हज़ार पोस्ट हैं, काफ़ी लोग तुम्हें बोलेंगे, तुम्हें डिमोटिवेट करेंगे, ये बोलेंगे कि चौदह हज़ार पोस्ट है तो तुम्हारा सिलेक्शन कहाँ से हो पाएगा, जो पहले से तैयारी कर रहे हैं उनका सिलेक्शन हो पाएगा। ये बिल्कुल गलत बात है। अगर आप डिज़र्व करते हो, अगर आप खुद के ऊपर भरोसा करते हो, मेहनत करते हो, हार्डवर्क करते हो, स्ट्रगल करते हो, खून पसीना एक करके आप जो कड़ी मेहनत करके परिश्रम करके अगर आप काम करते हो, पढ़ाई करते हो, तो निश्चित रूप से आपको ही सफलता मिलेगी। ज़रूरी थोड़ी ना है कि जिन्होंने पहले मेहनत किया, अगर वो उन्होंने बीच में मेहनत करना छोड़ दिया या उन्होंने सही तरीके से मेहनत नहीं किया तो क्या उन्हें कामयाबी मिलेगा? नहीं, आपको मिलेगा। तो आपको ये सोचना है कि यार तेरह हज़ार तीन सौ निन्यानवे पोस्ट में किसका सिलेक्शन होता है, इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। आपका सिर्फ टारगेट होना चाहिए एक ही पोस्ट पर। आपको सिर्फ सोचना है कि चौदह हज़ार पोस्ट है, मुझे सिर्फ एक ही पोस्ट लेना है और मुझे शिक्षक बनना है। और ये चौदह हज़ार नए शिक्षक भर्ती परीक्षा की अगर हम बात करें तो आपके जो है रायपुर, बिलासपुर और दुर्ग संभाग वाले स्टूडेंट्स के लिए जो है चौदह हज़ार शिक्षकों के पदों पर जो है भर्ती होने वाला है। काफ़ी स्टूडेंट होंगे जो सोच रहे होंगे कि यार ये भर्ती आएगा या फिर नहीं आएगा, प्रेस विज्ञप्ति तो जारी नहीं हुआ है। तो आप सभी को बताना चाहता हूँ कि आप लोगों की सबसे बड़ी भूल, सबसे बड़ी गलती या मिस्टेक बोले यही होता है कि आप लोगों को चाहिए प्रेस विज्ञापित, प्रेस विज्ञापन नोटिफिकेशन, और नहीं आता तब तक आप लोग जो है बस बैठे रहते हो, खाली पुलाव पकाते रहते हो कि हमारी ज़िंदगी बेहतर होगा, हम ये बन जाएंगे, वो बन जाएंगे। आप कुछ नहीं बन पाओगे। अगर कुछ बनना है तो मैं आपको बता दे रहा हूँ ना, चौदह हज़ार शिक्षकों के पदों पर भर्ती होगा। और उससे पहले देखिए, शिक्षक बनने के लिए आपका जो है टेट एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसे में अगर टेट एग्ज़ाम ही अगर क्वालिफाई नहीं होगा तो आप जो है कहाँ से शिक्षक बन पाएंगे। काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो फॉर्म फिलअप कर देते हैं, अगर नंबर भी अगर आपका अच्छे से आ गए ना फिर भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि अगर आपका टेट ही क्वालिफाई नहीं है, जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम, तो आपको जो है ऐसे भी डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो जो है आप सभी को एक चीज़ और अच्छी अपडेट्स बताना चाहता हूँ। तो छत्तीसगढ़ में जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा से पहले फिर से होगा सीजी टेट का पेपर, तैयारी आपको जो है शुरू कर देना है। कट ऑफ लिस्ट अभी बताऊंगा कि जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स का कट ऑफ जो है कितना जाएगा। देखिए, teacher भर्ती परीक्षा, गवर्नमेंट जॉब vacancy जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बस आपको काम करना है, आपको पढ़ाई करना है, निरंतर जो है कोशिश करते रहना, निरंतर जो है मेहनत करते रहना, क्योंकि जितना ज़्यादा हम अधिक मेहनत करेंगे, जितना अधिक हम परिश्रम करेंगे, हमें उतने ही ज़्यादा कामयाबी मिल पाएगा, हमें उतने ही ज़्यादा सक्सेस, हमें उतने ही ज़्यादा शोहरत, हमें उतने ही ज़्यादा फेम जो है प्रसिद्धि मिल पाएगा। अगर आप ये सोचोगे कि मैं काम नहीं करूँ और मुझे एक अच्छा कामयाबी मिल जाए, सोचोगे तो ये थोड़ी ना होने वाला है, ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। अगर आप काम करोगे तो ज़रूर मिलेगा। तो शिक्षक के लिए टेट एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई होना बहुत ज़्यादा अनिवार्य, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको ये भी चीज़ बताना चाहता हूँ कि सीजी टेट एग्ज़ाम में जो है 150 प्रश्न एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं, प्रत्येक प्रश्न आपके एक अंक के होते हैं। आपको बताना चाहता हूँ इसमें एक नियम होता है सीजी टेट में, यदि आप जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं, जी हाँ, यदि आप जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो इसमें आपको जो है साठ प्रतिशत अंक लाना होता है, यानी कि करीबन आपका जो है नब्बे नंबर लाने पर आपका जो है सिलेक्शन हो पाएगा। वहीं यदि आप जो है एससी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं या एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं या फिर आप जो है ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो आपको जो है सिर्फ पचास प्रतिशत अंक लाना है, यानी कि एससी, एसटी और ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स को जो है सिर्फ पचहत्तर नंबर लाना है। अगर आप पचहत्तर नंबर ला लेते हैं तो सिलेक्शन हो, हो पाएगा। तो आप ये जान लीजिए नब्बे नंबर और पचहत्तर नंबर, नब्बे नंबर जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए, पचहत्तर नंबर जो है आपके एस सी, एस टी और ओ बी सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए। इस, इसलिए जो है इतना नंबर अगर आपका आ रहा है, अटैम्प्ट हो रहा है, तो बस ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने से कोई मतलब नहीं है। और इसमें कट ऑफ वट ऑफ जैसी कोई चीज़ है ही नहीं, बस इतना नंबर आ गए मतलब आप टेट एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लिए। और टेट का पहले बता देना चाहता हूँ, काफ़ी स्टूडेंट को पता नहीं होगा, पहले क्या होता था कि अगर आप सी जी टेट एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर लेते थे तो उसके वैलिडिटी केवल सात साल का रहता था। अगर सात साल तक टीचर भर्ती परीक्षा आ रहा है, हो रहा है, आप उसमें आवेदन कर सकते थे, लेकिन सात साल के बाद वो वैलिडिटी फिर से समाप्त हो जाता था। तो अगर इस बार ऐसा है कि अगर आपका एक बार ही टेट एग्ज़ाम्स क्वालिफाई हो गया तो इसकी वैलिडिटी जो है आपका लाइफ टाइम तक रहता है, जब तक कि कोई भी गवर्नमेंट जॉब्स भर्ती निकलता है आप उसमें जो है आराम से जो है फिर आवेदन जो है कर सकते हैं, किसी भी प्रकार से कोई भी दिक्कत इसमें नहीं होगा। तो जनरल को नब्बे number, S C, S T, O B C को सेवेंटी फाइव मार्क्स, इतना आपका स्कोर होना चाहिए। इतना स्कोर होगा तो ही आपको इसमें एक अच्छा खासा जो है नंबर जो है देखने को मिल पाएगा। तो इसलिए आपको अच्छे से मेहनत करना, अच्छे से जो है आपको काम करना है। तो आने वाले समय में एक के बाद एक जो है अपडेट्स, एक के बाद एक जो है नए नए गवर्नमेंट जॉब भर्तियाँ जो है आप सभी के लिए होने वाला है। तो तैयारी आपको करना है, काम आपको करना है, मेहनत आपको करना है, क्योंकि सक्सेस आपको चाहिए, आपको अपने सपने पूरे करने हैं तो उसके लिए मेहनत तो आपको ही करना पड़ेगा। अगर हम बात करें टीचर शिक्षक भर्ती परीक्षा की कटअप के, तो सबसे पहले कटअप को लेकर ज़्यादा हाइप हाइपर मत होइए कि यार कटअप इतना जाएगा उतना जाएगा। आपका बस प्रिपरेशन तो कम से कम अच्छे से होना चाहिए। अगर आपका प्रिपरेशन से अगर सही से नहीं होगा, तैयारी ही अच्छे से नहीं होगा, तो कटअप के पीछे क्यों भाग रहे हो। और वैसे भी इस साल का कटअप आपका जो है लो गया है, यानी कि कम नंबर वाले स्टूडेंट्स का भी सिलेक्शन जो है देखने को मिला। अभी इस बार का कटअप जो बारह हज़ार चार सौ नवासी पोस्ट के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, जो बस्तर और सरगुजा संभाग वाले स्थानीय निवासियों के लिए था।
तो हर बार कटअप जो है एक जैसा नहीं होता, हर साल का कटअप जो है अलग-अलग होता है। बस आपको काम करना है, आपको पढ़ाई करना, आपको तैयारी करना और जितना ज़्यादा आपका पढ़ाई रहेगा, जितना ज़्यादा आपका मेहनत रहेगा, उतने ही ज़्यादा कामयाबी भी आपको मिल पाएगा। इसलिए आपको मेहनत करते जाना है और जितना हो सके उतना ज़्यादा जो है हार्डवर्क करो, उतने ज़्यादा जो है पढ़ाई करो, क्योंकि सफलता आपको चाहिए, कामयाबी आपको चाहिए। सफलता के शिखर को अगर आपको प्राप्त करना है तो शिखर तक पहुंचने के लिए मेहनत करो, आगे बढ़ो। 150 प्रश्न जो है teacher bharti परीक्षा में पूछे जाते हैं। सिलेबस बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से क्वेश्चन आएंगे, हिंदी से प्रश्न आएंगे, इंग्लिश से प्रश्न आएंगे, कंप्यूटर से आएंगे, गणित से आएंगे और रीजनिंग जो सामान्य मानसिक योग्यता है उनसे आएंगे और जनरल साइंस से आएंगे, आपके इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र से, संविधान से, इन सभी से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। बस तैयारी अच्छे से कीजिए, मेहनत कीजिए, खुद के ऊपर भरोसा रखना। अगर पूरी दुनिया आपको कहे कि तू कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन अगर आपको खुद के ऊपर भरोसा है, अपने आप पर भरोसा है, तो मतलब आप बहुत आगे बढ़ सकते हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा कामयाबी मिल सकता है, आपको बहुत ही ज़्यादा जो है सक्सेस मिल सकता है। इसलिए आपको अच्छे से काम करना, आपको अच्छे से मेहनत करना। जितना ज़्यादा आप अच्छे से काम करोगे, अच्छे से मेहनत करोगे, उतने ही ज़्यादा आप आगे बढ़ पाओगे और उतनी ही ज़्यादा कामयाबी भी आपको जो है मिल पाएगा। तो इसलिए सिर्फ सपने मत देखो, उन सपनों को भी पूरा करने के लिए आपको आगे बढ़ना है। तो मेहनत अच्छे से कीजिए, कंसिस्टेंसी को बस मेंटेन कीजिए। हर एक, हर एक चीज़ में आपको कामयाबी मिल सकती है। बस रेगुलर किसी भी चीज़ में, किसी भी फील्ड में हो, किसी भी प्रोफेशन में या किसी भी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने के बाद अगर आता है तो इसमें रेगुलरिटी बस मेंटेन करना है, आपको डेली रूटीन को फॉलो करना है, डेली पढ़ाई करना है, फिर देखना कि कामयाबी कैसे नहीं मिलता। सो वीडियो से अगर अच्छा लगा हो, पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और इसी तरह से मेरे चैनल्स पर जो है नए नए वीडियोस जो है मिलते रहेंगे। बस जितना ज़्यादा हो सके सपोर्ट और अपना प्यार दिखाना। मिलते हैं किसी नए वीडियो में।